एक, सूर्य किरण। भारत और किस देश के बीच एक संयुक्त सैन्य अभ्यास है? A, Bangladesh, B, Sri Lanka, C, Bhutan, D, Nepal. उत्तर है डी, नेपाल। दो, टैक्सी फॉर श्योर किसके द्वारा अधिग्रहित किया गया है? A, Meru cabs, B, Ola cabs, C, Uber India, D, इनमें से कोई भी नहीं। उत्तर है बी, ओला कैब्स। तीन, दुनिया का पहला तीन डी मुद्रित जेट इंजन किस देश ने विकसित किया है? A, Germany, B, Australia, C, Japan, D, America. उत्तर है बी, ऑस्ट्रेलिया। चार, नालंदा विश्वविद्यालय का संस्थापक था? A, Samudragupta, B, Kumaragupta, C, Skandagupta, D, Dharmapala. उत्तर है बी, कुमारगुप्त। पांच, उज्जैन का प्राचीन काल में क्या नाम था? A, Avantika, B, Pataliputra, C, Takshashila, D, Indraprastha. उत्तर है ए, अवंतिका। छह, भारत पर हूणों का आक्रमण किसके शासनकाल में हुआ था? A, Srigupta, B, Samudragupta, C, Skandagupta, D, Upayukta. उत्तर है सी, स्कंदगुप्त। सात, सांची का स्तूप किस शासक ने बनवाया था? A, Bimbisara, B, Harshvardhan, C, Pushyamitra, D, Ashoka. उत्तर है डी, अशोक। आठ, अशोक के शिलालेखों को सर्वप्रथम किसने पढ़ा? A, Pedrotti, B, William Jones, C, James Prinsep, D, उपरोक्त में से कोई नहीं। उत्तर है सी, जेम्स प्रिंसेप। नौ, बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए अशोक ने किसे श्रीलंका भेजा था? A, Mahendra, B, Sanghamitra, C, Upagupta, D, Mahendra एवं संघमित्रा दोनों।
उत्तर है डी महेंद्र एवं संघमित्रा दोनों। दस। चंद्रगुप्त मौर्य अपने अंतिम दिनों में किस धर्म का अनुयायी बन गया था? ए जैन, बी शैव, सी बौद्ध, डी वैष्णव। उत्तर है ए जैन। ग्यारह। हड्डप्पावासी किस वस्तु के उत्पादन में सबसे आगे थे? ए मुद्राएं, बी कपास, सी कांस्य औजार, डी जौ। उत्तर है बी कपास। बारह। सिंधु घाटी सभ्यता का पत्तन नगर था। A Kalibangan, B Lothal, C Mohenjodaro, D Harappa. उत्तर है बी लोथल। तेरह। चंद्रगुप्त मौर्य ने अपना अंतिम समय कहाँ बिताया? A Takshashila, B Ujjain, C Pataliputra, D Shravanabelagola. उत्तर है डी श्रवणबेलगोला। चौदह। कपिल मुनि द्वारा प्रतिपादित दार्शनिक प्रणाली है। ए पूर्व मीमांसा, बी उत्तर मीमांसा, सी न्याय दर्शन, डी सांख्य दर्शन। उत्तर है डी सांख्य दर्शन। पंद्रह। निम्न में से किसने रूस में लाल सेना का गठन किया था? A Lenin, B Trotsky, C Trotsky, D उपरोक्त में से कोई नहीं। उत्तर है सी ट्रॉट्स्की।